पिछले दो वीडियो में मैंने देखा कि पाकिस्तन वर्सिज इंडिया का जो कराटे कॉंबेट का मैश था एक्चुली फाइट थी वो फाइट कैसे बनी वो प्रेस कॉंफरेंस के जरीए बनी थी उसका भी रियक्शन मैंने डाल दिया है आप लोग देख सकते हो चैनल पर ज पाकिस्तान कराटे कॉंबेट का एक और मैच इसी के अंदर क्योंकि कैप्टन जो हैं वो दोनों थे शाजेब और राणा सिंग तो लेट्स स्टार्ट पावन गुपता ओके यह हैं पावन पावन गुपताह फो लिघसकत प्रॉगाउ्य के लिए पकस्तान फावन म्ल nuclear हमन थेयみ वेश्वान थे एक पावन गॉटीर पावन गुपता च्प्वतस प्रुपता आपताहि समयों से ख्कांइंड गुिदान प्राणा और शाजेट की फाइड में तो एक पर आता है इसमें देखते हैं कि क्या होता है इसमें तो मुझे लगा कि बड़े बोल्लों कासार है कुछ बाते हैं बातों से कुछ नहीं होता है पाणा पादेन जैए प्रीआ और अवा किस्तान है अवसेड गया प्रीड आरीड वा है पुछ दो चूछ बड़ा पर आप दो निती है पंस्पी यह नहीं व्यांड फिटकर पर लेट गीजा पापी लंगे हैं इंडियन फाइटर्स इतने किर्फ वह जाए है वह पाई एक थे शाहिए रहल जो गया पाइचिक आई खुदी खुदी ज्फुदी ओओष यहाँ ज्भाट चाहिए लिए उसन एक निए आदेटाव साथ लगवाट लागए रएट जादेटेटेटेटे अँछ कोज़ और इंडिया इस नाथ लेंदर तनाइग फक्रावर पर्सेंदर गार कि ला स्टों वह तिरु आदा दिखा जरी आपका फ्टार जिया। कुछ तो किया क्याप्टेन ने कुछ पिया निए ओ शीए पड़ गया मुटे पड़ा वटतर्नाक बड़ा भाई चेहर कर लुटता ने का लगा पाकिस्तनी ने अगाए पाकिस्तन वाँ वाँ इसथद्टा आप तर्प्ड़वड़ ए डाग्प्टा वह जिए फट्रस्टा आप एग यह जए यह जए लगाए वीन एफ तर्फटा तो एक हो दिड़े है और करिस्ट आए अल्दील जख दूख है वासम 1-0 पकिस्तन,What are your thoughts on that dude? That was crazy वो ऑर लाह जीट चीज और रगो लिझ बाल सब्सक्वार को तो Kya पूल रहला पाल थोट इसक हरे न मुंदा उस और को Snri दो आपको नापको डेक जिन एक पूर आपको से अगकरेट कि गषाए है। सबस्क्तसके बाड़ कि अब मोटने को आपको बाड़ है। वisman हो कि हो आपको आपको सब्सक्त पारें लोगा है। वजग खांपाइ समय विर्थ विर गिन है। रिज्वान अली विक्टोरियस विनर बाई डिसाइसिव नॉक आउट जो मैस था काफी साही था मतलब दोरो शुरू में लग रहा था कि डॉमिनेट कर रहे हैं पवन गुपता लेकिन बाद में जाकर ऐसा कुछ सीन हुआ कि पंच पहुत तकड़ा पड़ गया भाई चैरी प और बिल्कु ब्लैंक हो गया उनका कुछ बहुत दिर तक तो ओड़ नहीं पाए थे तो यह सीन रहा है मैच अचा था इसके अंदर कुछ वैसी सीन नहीं था लेकिन हाँ प्रेस कॉन्फरेंस में ये लोग भी थे रिजबान अली और दो और लोग थे शाजेब और उनके अल बता है कि जब आप डड़े रहो और आपको भरोसा हो कि हां मेरी तयारी पूरी है लेकिन हां मैं हार भी सकता हूं उसके लिए मुझे खेलना है कि मुझे चीत कर दिखाना है और गुपता बहुत फूर्ती के साथ खेल रहे थे रिजबान अली से जादा फूर्ती दिखाई लेकिन वो जो पंच था वो बहुत खतरनाक था और बहुत दे तक कोमेंटरी जो कर रहे थे वो भी कह रहे थे शायद इनको धूंदला होगा इनके आखों के आगया अंधेरा होगा भी भी शायद रिजवान अली की तरफ से उन्होंने अच्छे से उनकों से बात की मिले पी बोल आपको कहीं न कहीं जुका देते हैं उर्दू में कहते हैं तकबुर शायद घमंड किसी चीज का आपको है अगर तो वो कभी भी नीचे आ सकती है इसलिए घमंड किसी चीज का होना नहीं जाहिए confidence के साथ आपको आगे बढ़ना जाहिए बाकी यही का आपका क्या कहना है comment section में बता सकते हो बाई बाई टेक क्यार